भारत के स्टार जैवलिन थ्रोवर नीरत चोपडा ने वर्ल्ड एथलिटिक चैंपियनशिप दो हजार तेईस के क्वालिफाइंग राउंड में शुक्रवार को 88.77 मीटर थ्रो किया इसके साथ ही उन्होंने पैरिस ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर लिया नीरच ने वर्ल्ड एथलिटिक चैंपियनशिप के फाइनल में भी जगे पक्की कर ली है पैरिस ओलंपिक की शुरुवात 26 जुलाई 2024 से होगी हंगरी के बुड़ा पेस्ट में जारी वर्ल्ड एथलिटिक चैंपियनशिप में नीरच ने क्वालिफाईंड राउंड के अपने पहले प्रियास में ही 88.77 मीटर थ्रो किया जो उनका सीजन का बेस्ट भी है ओलंपिक एशियन गेम्स और कॉमन वेल्फ गेम्स में गोल्ड मैडल जीतने के अलावा 25 साल के नीरच चोपडा टाइमेंड लीग चैंपियन भी है मीरच चोपडा के फाइनल के लिए क्वालिफाई होने के साथ भारत को इस चैंपियनशिप में पदक की उमीद भी बढ़ गई क्यूंकि अब तक किसी भारती खिलाडी ने वर्ल्ड एथलिटिक चैंपियन में गोल्ड नहीं जीता है हुआ है ये है इंडिया फर्स्ट कम्यूनिकेशन और आप देख रहे हैं पब्लिक फर्स्ट सर्वदा भरतीर